तो आज की हमारी इस online class में हम आपके साथ बातचीत करने जा रहे हैं custom formatting पे जी हाँ custom formatting आज का हमारा topic है हम बात करेंगी custom formatting में इस से rated videos हमने आपको कर दिये थे आपको देखने के आए होग कि आप लोगों ने देखा हुआ ठीक है स्टार्ट करें बाकि सबको भी आवाज आ रही है मेरे साथ जो लोग है पुनीद जी जी सर पुनीद जी सर पुनीद जी सर पुनीद हमारा आज का topic हम चाहते हैं कि कुछ टाइप कुछ और करें और सो कुछ और हैं जैसे एक हम ने बताया था कि हम चेक नंबर यहां लिखते हैं नहीं करता है अगर किसी ने आपको भेज दिया इस तरह तो क्या करें मुझे सब को 6 डिजिट बिंटेंग करना है अगर जितना डिजिट कम है उतने 0 वो आगे लगा दे तो उस case में हम custom formatting पे जाएंगे और यहाँ पे 6 time 0 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 time 0 हमने डाल दिया तो आप यहाँ देखिए जितना डिजिट कम था उतने डिजिट इसने आगे लगा दिए इस भी हमने करना है कि यहां पर चेक कर लिए एक्षुन में इसका 00123 होगा है मतलब किसी सेल पे हमने 00123 दे दिया है 00123 अगर यहां हम टेक्स्ट फॉर्मिले में इतनों को अगर मैं ब्रावर करता हूं तो दोनों ब्रावर नहीं होंगे क्योंकि दोनों का वीजवल तो सेन है बट अरिजिनल अलग अलग है मैं चाहतूं दोनों वीजवलों जो कोड हमने टेक्स्ट फॉर्मुले में लगाना होगा इनवर्टिट कॉमा के अंदर जैसिके आपने देखा कि हमने लगाया एटू और हमने सिक्स्टाइम जीरो यहां पर दे दिया आपके सामने दिख रहा है जी तिरपल जीरो वन टू त्री बेरेसर मैं आता है और क्या कैक कर सकते हैं इससे इसकी मॉइल नंबर में यहां लिखता हूं और मैं चाहता हूं कि फ्लास ना डालके लिखता हूं तो ना केहां ना केरने के बीचे दो रीजन है पहला कि 0 या प्लस से हम अपना फॉर्मूला स्टार्ट करते हैं दूसरा कि आप 11 डिजिन तक यहां पे लिखेंगे तो normal दिखिए उसके बाद हो scientific format में चला जाता है सो मुझे इस प्लस 9-1 ही लगाना है तो हम इसको select करेंगे custom पे जाएंगे और यहां प्लस 9-1 यहां पे प्लस 9-1 अटमेंटिक लग जाता है बट यहां पे एक छोटी सी प्रॉलम है कि मालेजर में डिजिट कम डाला तो उतना डिजिट 0 अगे लगा देता है तो इससे identify करना मुस्किल हो जाता है कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है मुझे जिस प्लस 9-1 ही लगाना है आगे prefix ही लगाना है प्लस 9-1 का तो हम जीनो के जगाए पे hash कर देंगे तो उसे क्या होगा जितना टाइप करेंगे उतना ही दिखेंगे आगे हो जीनो लगा देगा है जैसे कि हम मीटिंग आईली की बात करें तो मैं चाहता हूं तीन डिजिट के बाद अटमेटिकली हमारा सब्सक्राइब करेंगे तो हर तीन डिजिट पे वो डैस लगा देगा हर तीन डिजिट पे हमारा डैस लगा देगा के मैं यहां पर अपना अकाउंट नमबर मैंने लिखा तो अकाउंट नमबर अगर आप 9 10 11 12 13 14 जैसे बारा डिजिट से ऊपर जाएगा आपको कुछ नहीं करना है एक जीरो या है यहां ऊपर में दे देना है जीरो या है आपका करता हूं तो जीरो जाती है थ्री फोर फाइव भी करता हूं तो जितना डिजिट डालोंगा उतना जीरो एड कर देगा इसमें एक्सल की कोई प्रॉल्म नहीं कि हमार जो सिस्टम है वो सिस्टम क्या है नॉर्मल पीजी है तो यह सिर्फ अपना फिप्टीन डिजिट तक का ही नंबर को कैल्कुलेट कर पाता है इसकी कैपिसिटी ही इतनी है इससे ज्यादा है तो आप सिंगल कोड में नंबर डा सकते हैं टेक्स फॉर्मेट में बतीस जार साफसो साफसा डिजिट जो है इसमें आप दें सकते हैं प्रिफिक्स सफिक्स की बात हुई जैसे मैं यहां पर क्रेड कार्ड नंबर देना चाहता हूँ बेसिकलिए में पहला चाहर डिजिट होता है और बीच में चाहर डिजिट जो होते हैं उसमें आठ एक्स लिगा होता है तो मैं चाहता हूँ कि मैं जस्ट यहां पे चार डिजिट लिखूँ आर डिजिट में सिर्फ लिखूँ और वह बीस में एक्स एक्स अटोमेंटिक लगा दे तो हम क्या करेंगे कस्टम पे जाते हैं अब जीरो या हैस लिजिए फोर डिजिट हमने लिया इन्वर्टिर कॉमा में टैक्स क्योंकि टैक्स है इसमें इन्वर्टिर कॉमा देना पड़ेगा तो पुनित जी समझना आ रहा है कि हमने कहीं पर जीरो लगाया है कहीं पर है जीनुख लगाया है जैसे कि मैं यहां पर फिप्टीन हंडे लिखा हुआ है मैं फिप्टीन हंडेड टाइप करना चाहता हूं लेकिन मुझे से फिप्टीन हंडेड नहीं चाहिए इसके आगे पीछे में प्रिफिक्स और से लगाना है मतलब कि मैं यहां पर इमार्पी फिप्टीन हंडेड करना चाहता हूं किसी भी तरह का कैलकुलेशन नहीं कर सकता है तो मुझे ऐसा चाहिए कि मैं फिप्टीन हंडेड्ड एमार्पी फिप्टीन हंडेड्ड शो होगी लेकि उसमें मैथमेटिकल कलकुलेशन भी हो जाए मतलब कि जो नंबर वीजवल है उसके आगे पीछे कोई फिफिक्स सफिक्स कोई करेक्टर लगाना चाहता हुए उसके लिए इनवर्टिट कॉमा में मर्पी लिए अगर आपने सिर्फ मर्पी लिए इसके आगे या पीछे अगर हमने जीरो या हैश नहीं दिया तो सिर्फ मर्पी शो होगा आपका नंबर शो नहीं होगा नंबर को शो करना है तो जीर परेगा जिरूब या हैस कि कि आपने सिर्फ देने मेंको फ़र्क किनाय मतर्प नहीं वर्क कब ये फाइब लेकिवर्क और इसी ही जगा पे मैं दो फ़र्क तिesterol i जो देते हूं तो डिजिट मेंटेन करता है अचली एक और एक जामपल दिखाते हैं जिसे 45 रुपे और 75 पैसे मैंने लिखा हुआ है मैं यहाँ कस्टम पे गया और यहाँ पे मैंने किया हैस जीरो और फिर यहाँ पे रुपी इच अब यहाँ पर मालेशे मैं फाइव थाटी पैसे करता हूं तो फाइव दिख रहा है क्यों कि मैंने पहले हैस लगा लिए हैस मटाकर जीरो लगाता हूं इसके बाद हैस लगाता हूं अब देखिए यह आपका जीरो फाइब आ लिए अब यहां पर कोश्चिण आता है कि मैंने यहां पर दो बात जीरो क्यों लगा दिया direct और लगाएंगे लेकिन जैसे मैं पैसे करूँगा यहां जीरो जीरो रुपी और पैसे आएगा ठीक है मैं दो बार हैस लगा देता हूं दो बार हैस लगाने पिर सिर्फ रुपीज आए और लगेगा तो इसमें एक जिरो लगा दिजेगा तो आपके रुपीज दिखेगा पर पांच रुपे मैं पैसर पैसर किया इसमें जीरो फाइब नहीं दिखा लेकिन मेरी रिक्वार्मेंट है जीरो फाइब तो मैं यहां पर एक हैस और एक जीरो सब्सक्राइब करेंगे तो जीरो आगे लेगा हैस लगाएंगे तो जीरो नहीं लेगा आगे तो दो ही डिजित लेगा है तीन डालेंगे तो भी लेगा हुआ तो दो जो करेगा अब गताराओजन सेब्च लेगा हुआँ तो इसमें लेगा तो त जहती है सब्सक्राइब अब आते हैं यह सवह रह gonna त्वूट्व्ह को क्यों उसक्की तख़िए नियों को ब्लट है dozen आप इन तो इसमें आप करना है तो इसमें आप करना है तो जो कॉमा के अबाद तीन हैस अमने दिया है उसको हटाते हुआ करना है तो यहां पर मैंने 25 क कर दिया है कि यहां चार्च करना में जातर ही करते है कि मंच गया हुआ हुआ हम 25 क किया हमने यहां पर ना कि अबाउंट को थाउजन में खनवाट कर दिया सो कर दिया इसने 25 था तो सिर्फ 25 दिखा रहा है और मैं 52 थाउजन करूंगा तो 52 दिखाएगा तो यह नंबर अभी तो आड़ और अड़ हो सकता है ना अभी दूसरे नंबर से आड़ करेंगे तो जी हां ए देखिए हमने जी सब्सक्राइब करेंगे तो इसमें माल लिए कि करोड़ दो करोड़ तीन करोड़ का अगर नंबर सो तो चार्ट में नंबर जो नंबर चार्ट के जो होते हैं एक्सिस होते हैं वहां पर बड़े बड़े नंबर देखनी में थोड़ी सी दिक्कत होती है तो हम वहां पर चुटा लग देते हैं तो समझना आता है यहां पांसो के है यहां पर लंबा वैंड हो इसको प्रक्राइब कर दिया है यहां पर दिक्राइब फाइंड फाइंड फॉर मिलियंड दिखिया सर्थ पाट हो गया ना इन मिलियन में दो इसका इस्तमाल करते हैं आगे बड़ते हम डेट पर बात करते हैं जैसे आज का डेट हमने डाला तो डेट का फॉरमेंट लेडी इसमें तो सारे हैं ले सकते हैं आप खुद के format भी क्रिएट कर सकते हैं इसे मुझे जिसमें जो होता है D for day, M for month and Y for year होता है जिसे मैंने एक aim दे दिया तो यहां पर देखी 1100 हो रहा है मैंने यहां पर double aim दिया तो दिखना नहीं है तो double aim दिखना होता है कि 012 के format में शो करता है जी हम 012 के format जैसे कि आपका अगर मन्त जन्वरी है 0100 करेगा तीन बार अगर मैंने aim दे दिया तो यह देखी बढ़ाएगा 4 बार दिखेगा तो complete नोग पांच बार दिखेगा तो मन्त का सिर्फ फास्ट लेटर आएगा इसी में डैस डीडी अगर एक बार डी करते हैं तो 123 दो बार 0123 तीन बार करते हैं तो संद्यम बंडे तुछ ले आएगा शॉट में एक कम्प्लीट आता है इसको अपने मर्जी से जैसे आप करना चाहें कि वाई पहले हो इंगर बाद में हो आप डीडी कि अपना डीड फार्मेट बना सकते हैं तो अगर आपने टाइम टाइप किया हुआ इसकी फार्मेटिंग चाहिए तो इसलिए अगर मैंने यहां पर बड़ी ब्राइगेट में एम को डाल दिया कि मौन्थ में मिनिट में गंवार्ट पानसुम मिनट अगर मैंने यह समें बड़ी वाईकिट के अंदर एसमें डाल दिया तो इस इसमें डाल दिया तो इसमें अगर इसमें तो आप अगर इसमें एचेज करते हैं तो आपको पूरा शोह ही नहीं करेंगा क्योंकि क्यालिकुलेशन की यह तो रिजन मेलू चाहिए ना सर्ट तो इस स्क्वाइर बाइकेट में हमने एम को लिख दिया कि मारते हैं कि आपको टूफोर्ट डबल टूफोर्ट जीदो दिख़़ा होगा दिख़़ा है सर्ट कि हमारा कस्टम फर्मेटिंग का पार्ट वन था अब पार्ट टू जो हमारा है उसको सीखने के लिए आपको एक आर्टिकल पढ़ना पड़ेगा आर्टिकल है मारा माइक्रोसॉफ्ट का है मैं एक बाद आपको आर्टिकल फर्वड कर रहा हूं कि दिखाता हम पहले कि एंई कि इसमें यहां पे सब्सक्राइबस का है यह पूरा रिकॉर्ड विट । आपको यह outta तो एक बार इस आर्टिकल को आप लोग स्टडी कर लीजिए, साथ में आज जो मैंने बताया आप इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए, फिर हम कल की क्लास में कस्टम फॉर्मेटिंग, एडवांस कस्टम फॉर्मेटिंग के बारे में डिसकास करेंगे। आप लोग पास कोई डाउट हो, किसी दाए का कॉश्चन हो तो पूछ सकते हैं, और साथ में आप लोग पर एक बार आपने इमेल आईडी को भी कन्फॉर्म कर लाए, इसका नराम जी कुन से आईडी आपकी? मेरा ही है, मेरा ही है, मेरा ही है, उपर वाला ना? इसके बार, अमित जी याप अमित जी आप ही कहना, और अतुल ने, सबकी मेरा आईडी हो गए, मैंने बेज दिया, मेरा भी रख दीजी, हलो, आपका क्या है, हलो, हलो, कामरान सर, हलो, मेरा ही है, अतुल जोइन नहीं किया है, ना? अतुल से पूछता हूँ क्यों ने जोइन किया है, ओके? इसकी ब्रैक्टिस कीजिए, हम बात करते हैं, करते हैं, कुछ डाउट होगा, तो कल फूछता है, आप कभी भी कॉल कर सकते हैं, हम आपके दिए फोन हमें सांट लेकर रखते हैं, करते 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 हैं